तो हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है फैट एंड ऑयल्स, ठीक है, जिसमें हमने पहला पार्ट कवर कर लिया, जिसमें हमने इंट्रोडक्शन देखा था, difference between fat and oils देखा था एंड एप्लीकेशन देखी थी, ठीक है। आज हम बात करेंगे फैटी एसिड के रिएक्शन के बारे में, ठीक है। तो पहले ये देखते हैं कि भाई फैटी एसिड क्या होता है, ठीक है। यूनिट नंबर थ्री हमारा चल रहा है अभी, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री टू जो सेमेस्टर थ्री में आता है। तो फैटी एसिड मतलब एक कार्बोक्सिलिक एसिड की लॉन्ग चे, लॉन्ग चेन होती है, ठीक है। उसमें सैचुरेटेड फैटी एसिड होते हैं और अनसैचुरेटेड फैटी, फैटी एसिड होती है, जो हमने लास्ट में भी देखा था कि भाई फैट हमारे है वो सैचुरेटेड फैटी एसिड है और ऑयल हमारा जो है वो अनसैचुरेटेड फैटी एसिड है, क्योंकि फैट में हमारा सिंगल बॉन्ड रहता है साइड चेन में, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड की साइड चेन में, और ऑयल में हमारा डबल बॉन्ड रहता है, ठीक है। तो ये फैटी एसिड हो गया, भाई फैटी एसिड किसे बोलते हैं, ठीक है। अब देखते हैं फैटी एसिड के रिएक्शन। तो रिएक्शन हमारे पाँच या छः है जो हम वन बाय वन कवर करेंगे, ठीक है। तो हमारा पहला जो रिएक्शन है वो है Hydrolysis, ठीक है। तो Hydrolysis किसे बोलते हैं? तो फैट एंड ऑयल जो होते हैं वो हाइड्रोलाइज होते हैं एंजाइम की हेल्प से ह्यूमन बॉडी में। अगर हम ह्यूमन ह्यूमन बॉडी की बात करें, ठीक है, तो उसमें एंजाइम रहता है लाइपेज, जो ऑयल एंड फैट को हाइड्रोलाइज करता है, ठीक है। ट्राइग्लिसराइड जो होता है वो वाटर के साथ रिएक्शन करके glycerol and three mole fatty acid का फॉर्मेशन करता है, Hydrolysis की प्रोसेस की बात करें तो, ठीक है। ये रिएक्शन है। पहले आपको डेफिनेशन में लिखना है कि कैसे होता है, उसके बाद आपको रिएक्शन लिखना है और यही आपको डेफिनेशन टाइप ही ये पूछा जाएगा, मतलब दो दो मार्क्स के लिए। तो आपको इसी तरीके से लिखना है, ठीक है। रिएक्शन में आपको पहले बताना है कि भाई जो ऑयल एंड फैट होते हैं उसका जब Hydrolysis होता है, ठीक है, प्रोसेस होती है तो क्या होता है, तो आपको रिएक्शन बना के समझाना है। तो Hydrolysis जब होता है ऑयल एंड फैट का, ठीक है, तो क्या होता है, एक एग्जाम्पल हमने लिया कि भाई ट्राइग्लिसराइल्डिहाइड एंड वाटर, ठीक है, तो उसमें से glycerol and three mole fatty acid का फॉर्मेशन होता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये हमारा ट्राइग्लिसराइड का स्ट्रक्चर और ये हमारा एच टू है, ठीक है। तो जब ये रिएक्शन होता है तो यहाँ से बॉन्ड ब्रेक होता है, ओ के साथ यहाँ से एक एक एच अटैच हो जाते हैं हर जगह पे, ठीक है, और बाकी जो सी ओ आर रहा वो ओ एच के साथ अटैच होकर अलग निकल जाते हैं, जो फैटी एसिड कहलाते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे एक ही स्ट्रक्चर में चेंज आया है, ठीक है, कि यहाँ पे ओ एच आ गया है सभी पोजीशन पे, और जो फॉर्मेशन होगा कंपाउंड का उसको हम ग्लिसरॉल बोलेंगे, और ये जो रहा हमारा C double bond O R, वो यहाँ ओ एच के साथ अटैच होके यहाँ पे थ्री मोल, एक दो और तीन, तीन मोल यहाँ पे वो फैटी एसिड बनाता है, ठीक है। तो जब भी फैटी एसिड, सॉरी ट्राइग्लिसराइड मतलब कि हमारा फैट एंड ऑयल, ठीक है, उसको जब हम Hydrolysis करवाते हैं तो यहाँ पे glycerol and three mole fatty acid का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। ये हो गया हमारा Hydrolysis. अब हमारे बात करते हैं Hydrogenation. Hydrogenation मतलब कि एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है, ये कॉमन है कि भाई Hydrogenation सभी को पता ही रहता है कि एडिशन ऑफ हाइड्रोजन, ठीक है। तो वेजिटेबल ऑयल को जब फैट में कन्वर्ट करना, वेजिटेबल ऑयल जब होता है वो फैट में कन्वर्ट होता है तो by help of addition of hydrogen in presence of catalyst, तो उसे हम Hydrogenation बोलते हैं, ठीक है। फैट एंड ऑयल्स की बात कर रहे हैं तो converting vegetable oils to fat by addition of hydrogen in presence of catalyst called Hydrogenation, ठीक है। वेजिटेबल ऑयल्स में से हमको फैट बनाना है, ठीक है, हाइड्रोजन ऐड करके कोई कैटालिस्ट की प्रेजेंस में, तो जिसे हम बोलेंगे Hydrogenation, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकती हो कि ऑयल को हाइड्रो, ऑयल का जब Hydrogenation होता है तो वो फैट में कन्वर्ट होता है। Unsaturated glyceride plus hydrogen, metal की प्रेजेंस में रिएक्शन कैटालिस्ट मतलब यहाँ पे हम मेटल लिए हैं तो वो सैचुरेटेड ग्लिसराइड में कन्वर्ट होगा, ठीक है। अनसैचुरेटेड मतलब ऑयल और सैचुरेटेड मतलब फैट हो गया, ठीक है। अब हम उसका रिएक्शन देखते हैं। तो रिएक्शन में आप यहाँ पे देख सकते हो कि हमारा अनसैचुरेटेड, देखो ये स्ट्रक्चर ध्यान से, ठीक है, ये लिखना पड़ेगा आपको एग्जाम में। ये हमारा अनसैचुरेटेड ग्लिसराइड है मतलब ऑयल, ठीक है। उसको जब हम कोई मेटल की प्रेजेंस में रिएक्शन करवाते हैं और थ्री मोल हाइड्रोजन यहाँ पे थ्री मोल हमने ऐड किया है, ठीक है, थ्री हाइड्रोजन ऐड किया है यहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि यहाँ के स्ट्रक्चर में जो है वो अनसैचुरेटेड हमारा ग्लिसराइड है, मतलब ऑयल जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हो कि कहाँ कन्वर्ट हो रहा है, सैचुरेटेड में, सैचुरेटेड अनसैचुरेटेड में से सैचुरेटेड हो रहा है, तो आप यहाँ पे देख लीजिए डबल बॉन्ड है, दिख रहा है सब जगह, और यहाँ पे सिंगल बॉन्ड हो गया है, ठीक है। Double bond is converted into single bond, तो unsaturated glyceride is converted into saturated glyceride, ठीक है। तो ये हो गया हमारा Hydrogenation. थर्ड हमारा जो रिएक्शन है वो है Saponification, ठीक है। Saponification मतलब क्या है, तो जब ट्राइग्लिसराइल्डिहाइड, ठीक है, मतलब फैट एंड ऑयल्स, उसका हाइड्रोलाइज करते हैं, मतलब उसका सैपोनिफाई मतलब शॉप बनाते हैं, तो कैसे बनता है, एन ओ एच या तो अल्कली की प्रेजेंस में या तो के ओ एच, ठीक है। आप ट्राइग्लिसराइड को हाइड्रोलाइज करोगे अल्कली से तो वो सैपोनिफाइड होगा, ठीक है। हाइड्रोलाइज या तो आप सैपोनिफाई बोल सकते हो, ठीक है। तो ग्लिसरॉल एंड आप जब ट्राइग्लिसराइड का अल्कली के साथ रिएक्शन करवाते हो, ठीक है, तो ग्लिसरॉल एंड fatty acid के सॉल्ट बनते हैं, ठीक है। तो ये जो सॉल्ट होते हैं ना वो सॉप कहलाते हैं, ठीक है। ये आपको चीज़ें लिखनी पड़ेगी भाई। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि भाई फैटी एसिड का जब हम Hydrolysis करते हैं तो सोप बनता है, जिसे हम Saponification कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप एग्जाम्पल में देख सकते हो कि यहाँ पे ट्राइग्लिसराइड है, ठीक, ट्राइग्लिसराइड है जिसको एन ओ एच के साथ रिएक्शन करवाते हो तो एच यहाँ पे ओ के साथ अटैच हो जाता है और ये पूरा स्ट्रक्चर निकल जाता है, और यहाँ पे तीन मोल सॉप का फॉर्मेशन होता है और एक ग्लिसरॉल बनता है, ठीक है। आप देख लीजिए स्ट्रक्चर में, तो ट्राइग्लिसराइल्डिहाइड का जब अल्कली के साथ रिएक्शन करवाते हैं तो ग्लिसरॉल एंड सॉप का फॉर्मेशन होता है, ये सॉप बनता है, वही है हमारा Saponification, ठीक है। तो यहाँ तक हम तीन रिएक्शन अभी देख रहे हैं, दो बाद में कवर करेंगे, ठीक है।